स्पॉंसर्ड बाइ पी एसेस विजिन अकैडमी थर्ड फ्लोर रमा गोविन पैलेस सिर्मोर चौक रीवा नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका विंद्या टाइमस में मैं अनाम है आयूशानन्द रीवा की बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए बात कर लेते हैं पहली खबर की रीवा में पुलिस को सफलता हाथ लगी है आपको बता दें कि रीवा जिले के हनुमना थाना प्र हनुमना के वाड क्रमांक 11 में दबिश दी जहां आरोपी काबिज अंसारी के कबजे से 32 सीसी अवैद नशीली कब सिरप एवं 33 पत्ते नशे की टैबलेट को बरामत किया गया आरोपी को गिरफतार किया गया है और वहीं दूसरी कारवाई हनुमना थाना अंतरगात हाटा च पर 800 ग्राम गांजे के साथ आरोपी अशोक मिश्रा को गिरफतार कर लिया गया आपको बता दें कि सलागों की पीछे उन्हें भेज दिया गया है पुलिस के द्वारा आरोपियों के विरुद एंडीपी सी एक्ट के तहत कारवाई की गई जहां से नियायाले में पेश किया लिक्री कर रहा है तो मुक्विर के सुचना पर हम लोगों ने जा करके हनवना कश्वा में दविश दिया था जिसके घर से हम लोगों को 32 सी सी ऑन्रेक्स कब शिरफ और 33 पत्ते अलप्रा जोलम टैबलेट के और 15 पत्ते स्पैस्मों प्रोक्षीन कैप्सूल के प्राप्त इस आरूपी के विरुध पुरूव में भी कब सिरफ मादक पदार्थों की बिक्री पर दो अप्राद दर्ज किये गया है और हम लोगों ने उसको गिरफ्तार करके नयलेपेस कर दिया गया है जहां से उसको केंद्री जल्रीवा भीज दिया गया है और अवाइद मादक मिश्रा नामक बेक्ती जो है गाजय के बिक्री करता है समों से चाय की दुकान चलाता है जहां पर चोकी प्रभारी हाटा आयों में स्टाप के द्वारा दविस दी गई थी और दविस के दोरान हमको वहां 800 ग्राम गाजय बरामत हुआ था जिस पे हम लोगों ने जब्त करके और आरोपी के विरुद अपरात प्रमांग 472 अबलिक बाइस धारा आठ बेस भी एंडिप्ये सेक्ट का अपरात दर्ज किये हैं और उसमें करवाई हुई है बात कर लिते हैं दूसरी खबर की जिले के शातिर बदमाश को कट्णी पुलिस ने कट्णी में ही एक मोटर साइकल चुराते हुए रंगे हातों पगड़ लिया है जिसके बाद पुलिस की टीम ने आरोपी को गिरफतार किया बताया रहा है कि आरोपी ने कट्णी जिले से तकरीबन दो दरजन से अधिक बाइक चुरा कर अलग-अलग जिलों में भेजी थी जिसके बाद आरूपी को लेकर कटनी पुलिस रिवा आई जहां से बड़ी संख्या में चोड़ी की बाइक बरामत की गई कुछ बाइकों को के पुर्जे अलग कर दिये गए थे और अलग-अलग पार्ट्स को बेचा भी गया था जिसकी जानकारी के बाद पुलिस अलग-अलग गावों से वहनों को बरामत कर रही है दरसल रिवा के एक शातिर बदमाश ने अकेले कटनी जिले से दो दरजन से अधि बताया जा रहा है कि कई सालों से वह इस तरह की चोरी की घटना को अंजाम दे रहा था पुलिस के लिए परिशानी का सबब बन गया था जिसे कटनी पुलिस ने मोटर साइकल चुराते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया पुलिस की माने तो उन्होंने जब आरोपी को गिर आरोपी ने सारी गाड़ियां रीवा वसीधी के अलग-अलग स्थानों में बेची हैं आरोपी को लेकर चार वहनों में कटनी पुलिस की टीम रीवा आई हुई है इस टीम ने अभी तक आरोपी की निशान देही पर सत्रा बाइक बरामत कर ली है जिसे उसने हनुमना शाप आपको बताने की बिक्री की थी पुलिस का कहना है कि आरोपी को लेकर टीमे लगातार गाउं में घूम रही थी और दविश दे रही थी जहां भी उसने बाइक बेची हैं उन सभी को जब्त कर लिया गया है जानकारी के मुताबिक चार बाइक तो आरोपी ने काट दी जिसक के पुर्जे बरामद हुए हैं उसके शेश वाहनों को बरामद करने के लिए पुलिस टीम शेत्र में घूम रही है माना यह जा रहा है कि सारे वाहनों को बरामद करने के बाद अभी एक-दो दिन का समय लग सकता है और ओपी ने किन-किन गाउं में वाहनों को बेचा है यह उसको भी याद नहीं है यही कारण है कि पुलिस को वाहन बरामत करने में समय लग रहा है कि अब तो कि अब कि अब कि सुनील साकेत करके एक हन्मना निवासी है जो कटनी में रहता है और नश्यका आदी है गांजा और अन्य जो है मादक नशे करता है जिसकी वज़े से जो है वह पैसे की ज़िद्ववत होती इसलिए वह वहां चोरी करता है कि कटनी में उसने एक लगवक तीज वहां चोरी करने का कुठला टी आई कि उसे पूस्ताज को बढ़ाया था जिसको रीवा पुलिस और कटनी पुलिस सहीवक्त रूप से मिल करके उससे गरी 26 मोटर साइकल बरामत कि जिस पर कारवाज की जा रही है इस बात कर लेते हैं त पीसरी खबर की तो आपको बताने कि आज रीवा के वरिष्ट संविदा अभिकारी सुनीर शुकला का आकास्मिक निधन हो गया जानकारी के मुताबिक बीती शाम उन्हें अचानक चक्कर आया जिसके बाद वह अपने कमरे में गिर गय जिसके बाद उन्हें आनन फानन में अस्पताल ले जाया गया जहां डॉक्टर ने उन्हें मृत गोश्ट कर दिया उनके निधन की खबर सुनकर रीवा नगर निगम महापौर अजय मिश्रा बाबा ने आज शोक सभा का आयोजन किया जहां पर उन्होंने सुनील शुकला को श्रधांजली अर्पित की जोरान न का निधन हो गया नगर निगम के अच्छे संविदाकार थे वो उनके कास्पिंग निधन पे हमारे नगर निगम के संविदाकारों के तरफ से एक सोक सभग रखी गई उनको मृत्त आत्मा को भगवान अपने स्री चर्णों में अस्थान दे और उनके परिवार को इस दुप की घड़ी में को सहने की छंता दे यही हम लोग की सब की सोक संविदना है और इससर से प्रात्ता करते हैं कि उनको परिवार को आगे कोई ऐसा दुप न ढेलना कि उसके लिए उनको मजबूती कुझे अगली ख़वर की तो आपको बता दी कि आज रिवा नगर निगम में भारतिये जनता पार्टी के नेता प्रतिपक्ष दिनानात वर्मा के साथ भाजपा के सभी पार्षद रिवा महापौर अजय मिश्रा अजय मिश्रा बावस से मिल त्योहार का मौसम चल रहा है लेकिन शहर में फ़्यवस्था दुरुस्त नहीं है इसके अलावा दावा का चब्रफा नहीं और लेबरों की कमी को लेकर उन्होंने वापावर को सभार अज कि शहर में सवाइब विवस्था पर पूरा ध्यान दिया जा रहा है दवाई का छिड़काव किया जा रहा है लेकिन आज एक बार फिर अधिकारियों को निर्देश दिये गए हैं सभी 45 वाडों में सभी विवस्थाओं की दुरुस्त किया जाएगा और संबंदित वाड पार्शत से बात कर वाड अभी हमारे पास भारती अंता पार्टी के संबानित पार्सद लोग आये थे सारे पार्सद आये थे उनका यह कहना था कि त्योहार का सियन चला रहा है सहर में सपाई विवस्ता नहीं है शुकर है और वह बोले कि दवाई का शुरुकाव नहीं हो ता कि मसीन नहीं चल रही है मैं ने स्थ्जुक दोनों स्वाशतकार ने देश दिया कि app पुना सारे 45 बार के संबंधित पारदों से दरोगा मिले का च्युका करेंं से पुंचके औरётся कि फॉकिंग मसीन बेजी जाए तो उनके बाढ़ के संबंदित पार्षा से पूचके और फॉकिंग मसीन बेजी जाए लेवरों की बात जो है वो सफाई कामगार की संक्य अक्काम है उसके बढ़ाने के लिए अभी हम लोग M.I.C. में प्रस्ताव लाएंगे जहां उचित Sponsored by PSS Vision Academy Third Floor Ramagovin Palace, Sirmor Chowk, Riva